अभी बाहत अन्स्रिकार कीजिया। स्याथियू, डक्टर बबासाहिब अंबेट कर, क्यों, किन परिस्थिती में हमारा लोगों को उनका स्पीस के माध्यम से ऐसे क्यों बता डाले हैं। क्या बताते हैं बाबासाहिब अंबेट कर। 24th, 25th, ये दो दिन का कनफेरंस हैं। 1948 में बाबासाहिब अंबेट कर, खास करके वारत में रहने वाले शूद्रों को, I mean सदूल कास्ट, सदूल ट्राइब, OBC, जितने भी अंटचबल लोगों को ये क्या बताते हैं बाबासाहिब। लखनों में बाबासाहिब कहते हैं, Organized under one leader, one party, one program. क्यों? क्यों बाबासाहिब अंबेट कर उनका 113 स्पीच, बलुम सत्रा पाट थाड में, भारत में रहने वाले शूद्रों को दबे कुछली लोगों को, क्यों इसे बताते हैं, एक ही पलेडिकल पार्टी में आना एक ही पलेडिकल पार्टी में रहे के काम करना चाहिए, एक ही प्रोग्राम लोगों का होना चाहिए उनका शंविधानिक सुरिख्या, उनका आधिकार का सुरिख्या, एशे सब्द बाबासाहिब क्यों, April 1948, 25th April में बताते हैं, साथियों, एप्रिल मेहने में, करका द्वार प्रभावित होके, लखनों का 2000 से ज़्यादा ओरत और मैं और उमन अपना अधिकार मागने के लिए, सामाजिक न्याय मागने के लिए, सामाजिक एक्वालिटी एस्टाइश करने के लिए, डेमोक्राशिक प्रोसेस में, पीस्फुली प्रोसेस में किसका खिला? उसपक्त का इंटर्म गवर्मेंट पंडित चबाला नहुरूजी का खिला, मतलब वारत सरकार का खिला, 1948 में वारत सरकार बन चुका था, तो जात पात से आजादी, भुख मरी से आजादी, सम्रस्त तरस्तापन करने के लिए, उतर प्रदेश का 2000 से जादा दल अरित दरे कुछले लोग सड़क परा है, इतने में ही पंडित चबाला नहुरूजी गुस्सा हो गए, और 2000 लोगों को लखनो जेल में डाला गया, इलिग गारी डिटेंशन किया गया, और इनका अधिकार मानमे वाले लोगों को तानासाही दिखाकर उन्ही जेल का अंदर दाला गया, ये खबर बबासाहिब अंबेट कर गुरहा नहीं गया, बबासाहिब अंबेट कर 24 अपरिल लखनो कूज कर गया है, तो 24 और 25 अपरिल बे वान लाक्षे जड़ा लोग एकठा हो गए बबासाहिब को सुनने के लिए, उस में, उस जगा पर बबासाहिब ये दा लोगों को एक ही पॉलिटिकल पार्टी में काम करना चाहिए, और उनसे ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी करके, एक से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी संगठन बना के ये काम करेंगे, तो इनका आजादी नहीं होगा, संब्यधानिक अधिकार इनको नहीं मिलेगा, औ और राजनित्ति का सब्ता इनको कभी भी उपभूख करने के लिए अधिकार नहीं मिलेगा। आपका दुख, दर्थ, दूर करने के लिए काम करेगा। यह कभी भी नहीं करेगा। जो भी प्रोविन्स में उचे जाती वाले का पाटी का सार्शन होता है, वहां कभी भी शडूल कास, शडूल क्राइब, अंटाचबल OBC को शर्मा नहीं मिलेगा, इज्जत नहीं मिलेगा, और उनका जिंदेगी खुशी नहीं होगा। अज बबासाइब यह किरते हैं लोगों को, पलिटिकल पावार इस था की तो अब सुचियल प्रोग्रेस एंड दार्ट, दलित कन अचीब देस सालवेशन। बबासाइब अंबित कर भाईलो मिशतरा पाठ थार्ट, फेज 388 पाराग्राप 4 में यह लिखते हैं, पलिटिकल पावार इस दे की तो सुचियल प्रोग्रेस, राजलेतिक तागत ऐसा एक तागत है, सोचियल प्रोग्रेस के लिए यह सबसे बड़ा उइपन है, सबसे पादी के लिए, मुक्ती के लिए, शर्वेशन के लिए, राजनीची ताकत बहुत जरूरी है, इसलिए बबासाइब उम्पेट का अर्गनाइज कहते हैं, एक ही पार्टी का बात देते हैं, उन्ली वान पार्टी का बैनर जोग नेसनाल पार्टी बन जाता है, वारत बरस म शूद्रों का, कोई एक ही नेसनाल पार्टी का बैनर में काम करने से, इनका अजादी और सल्वेशन होगा, तनि कि ये पेज नमबर 388, पराग्राफ फोर में आप दिखिए, भलुप शत्रा में आपको रिफेर्स के लिए मिल जाएगा, बबासाइब ये भी कहते हैं, जितने उच बन का, शवर्न पर इसनाल प्रटी किया गया प्लिटिकल पार्टी में, जब सेडूल कास्ट, सेडूल ट्राइब, वोबीशी लोग जाई करेंगे, इन लोगों का कभी भी ताकत नहीं आएगा, आज का तारीक में, जितनी भी मनुवाधि पार्टी चल रहे हैं, जेश्री, बीजेपी, कांग्रेस, कम्निस्ट, वह हमें बीचु चन्तादन, और आपका पच्चिल लंगाल में तुरूल कांग्रेस, ये सब मनुवाधियों का वीचार में चलने वाले पार्टी हैं, ऐसे पलिटिकल पार्टी हों में, जब शुद्रों का लोग जोईन करेंगे और काम करेंगे, उनको कभी भी राजने तिक तारत नहीं मिलेगा, और वह कभी शुरक्यत नहीं रहेगा, बबासाहिम ये बात बताते हैं, जब तक भारत का शूद्र, आपना पलिटिकल पार्टी का स स्ट्रंथ बढ़ा रहे है और शुद्रों का स्ट्रंथ कमजूर कर रहे है इसले बबासाइब कहते है उनका मालूम पुसात्रा पाथ था पेज 3.89 में बबासाइब कहते है पेराग्राफ वान में if we join the other party we will only increase the strength of our aim by joining the other party I mean to say you that बबासाइब कहते है शुद्र अपना party छोड़कर untouchable अपना party छोड़कर जब कोई दूसरा party में वो जाइन कर लेता है वो अपना को और आपने आपको कमजूर कर लेता है और मनुवादियों ताकतबर बना लेता है इसलिए बबासाइब उम्बेट कर दिशानिर्थ जिते हुए page 389 paragraph 1 भर्म 17 पार्थार में ये बताते है कभी भी कस्पन परिष्टिती मेरे शुद्रों को शवर्नों का party में जैन करना नहीं चाहिए कभी भी आप ऐसा गलती मत किजिए आप लोग जब ऐसा गलती करेंगे तो खुद ही आप कमजूर बन जाएए आपका भलाई होने वाला नहीं है और आपका समाचका भी भला होने वाला नहीं है यह संवेधानिक प्रक्रिया में आप गुजर नहीं पाएंगे और अपना लोग के लिए आप कानुन बना नहीं पाएंगे इसलिए वाबा साहिब आमबेट कर यहां मना कर देते हैं और एक पार वाबा साहिब आमबेट कर यहां लिखते हैं मनुवादी पार्टी और बर्निंग हाउस। वे कनाट बी प्रस्परियस दे इफुल अंदेर इन इट। फेज 3.89 परग्रफ 2 भलूम सप्राप पार्थार में वावा साय लिखते। Congress and other मनुवादी पार्टी एक जलता हुआ मकान है। उस मकान का अंदर जब अचूद घुष जाता है, सुद्र घुष जाता है, वो जल जाता है। वहाँ जाके वो खुद तो जल जाता है और आपना समाज को भी चला डालता है। वहाँ हमारा progress होने वाला नहीं है। इसलिए आप उस पार्टी का अंदर कभी भी घुषने के लिए भी कोशिस मत किजिए। क्योंकि ये एक जलता हुआ, एक जलता हुआ बकान है। वो हमारा लिए बहुत बड़ा खत्रा है। ऐसे political party के वारे में बाबा साहिब कहते है। ये page number 389, paragraph 2 में लिखा जाता है। आप reference के लिए, बलुम 17, 15, 15 में जाके थोड़ा देख सेकते हैं। बाबा साहिब ये भी warning देते हैं। दा Congress और मनुवादी party, खासकर के Congress will ruin within couple years, और कुछ सालों के बाद, कुछ बरसों के बाद, ये Congress भारत बस पर नहीं रहे हैं। क्योंकि ये anti-democracy है। जो भी party anti-democracy होता है, वो party का मजबूती का किला को भी लोग बरबात कर देते हैं। दादा साहिब कंचिरम, मानने बर कंचिरम, Congress को पूरा असका तारिक में कमजूर कर दिये। क्योंकि बहुजोनों का भोट, Congress की तरफ जाना बंद हो गया। दादा साहिब कंचिरम ये भी बताते हैं। बीजेपी ऐसा एक political party है। वो राजने तिक दाओं धरम के ना आड में खेलता है। वो जो धरम के आड पर जो राजने तिक दाओं खेलते हैं। वो कुछ साल के बद अपने याद कमजूर बन जाता है। क्योंकि कितने दिन तक लोग अंध की तरह बानेंगे। लोग पढ़ लिक कर जान जाएंगे। तो एक धरम का आड में खेलने वाले किला भस्त हो जाएगा। ये महापूरुशों का बानी सत्समुच में सही होना दिखाई देता है। और दिखाई दे रहा है। आज का तरीक में, we must have to be organized ourself to a third party. They will be come to our feet to be to bed. Page 389 paragraph 3. भलूम सत्रा में बबासा कहते हैं, हम भारत का सूद्रों, third party बनाना है, third national party को मजबूत करना है, ताकि हम सरकार बनाने के लिए और सरकार बनाने वाले को कमजूर्ब कर देंगे। और ये एक हुक्मरान हमारा, पेर का नीचे आ जाएंगे। जो काम ददासा काल्ची रभ ने, बसपा का मध्यम से कर डाले। आज उठार नस्माल पार्टी बन के उबरा है। हम जितने भी लोग बबासाइब अम्मेट करकर दायत है। उनका भलू शत्रा पेर 389, 388 को सही से पढ़ना है और 113 स्पीच को और अस्पा को मजबत करना है। और देश का संभीधान को बचाना है। सच मुच में हम बबासाइब को मामते हैं। तो बबासाइब का बात को पालन करना होगा। जितने भी आज दलितों का मशीहा बनकी उभर रहे हैं। नेशनाल पार्टी बना रहे हैं। ये बबासाइब अम्मेटकर को दोगा दे रहे हैं। क्योंकि बबासाइब अम्मेटकर उनका भालू सत्रा पार्थार पेज। 388-389, speech number 113 में बताते हैं। अपका spin परिस्तिति में भी बिखरना नहीं। ज़्यादा पार्टी बनाना नहीं। जब नेशनाल पार्टी अपका बन जाता है। तो आप उसी का वेनर में आ जाईए। और देश का संविधान को बचा है। बाबा साइब ये भी कहते हैं। मैंने बहुत महनत करके अपना परिवार का पांच-पांच मेंबर को समाज के लिए डेडिकेट करके आपको ये संविधानिक प्रक्रिया का अधिकार देके जा रहा हूं। इनको बरकरार रखना। इनको बरकरार रखने के लिए आपको राजनितिक ताकत अकटा होके लड़ना। इसलिए मैंने आपको ये आदेश दे रहा हूं। बाबा साइब कहते हैं। वाम लेडर। वान पार्टी, वान बैनर, वान प्रोग्रम। जितने चोटे चोटे पलिडिकल पार्टी बस पाक को छोड़कर बहुत सारे भोजोनों का पार्टी बना रहे हैं। बबासप के खिलाव कर रहे है बबासप का बैजार को तूड़ रहे है साथियों जबंब असली बबासप का बारिस है और बबासप को जानने वाले लोगे आप तनिक इंगलिस लिटरिचर का बौलूम सत्रा पढ़़ थाल्ड 113 स्पीच को गवल से पढ़िये अरजोनेया नया पार्टी बना कर हमारा भोट को डिमिजन कर रहे है उनसे साथधान रहे है जेभी मूलने वाले भी आज का तारीक में भवासाहिप को बीचार को कमजूर करने के लिए एक से ज़्यादा पार्टी बना कर भोट को डिमिजन कर रहे है साथियों हम भवासाहिप को मानेंगे इनाइटड होके ही रहेंगे और देश में हमारा प्रती होने वाले अज्यचार को मिटाएंगे और इक्वालिटी को मिटाएंगे संभीधानी प्रक्रिया में गुजर कर कानूब बनाकर देश हित में लड़ेंगे और देश को बचाएंगे देश को भुकमरी से अजादी करेंगे देश को जदिबात से अजादी करेंगे जेश में इक्वालडी और सम्रस्तरस्तावन करेंगे अब सब लोग एसम्यूज का इस मुहिम में जुड जाएंगे और सम्रस्तरस्तावन को बचाएंगे थैंक यू